Namaskar Doston, आखिरी चरण के चुनाव हो चुके हैं और अब तक कई राज्यों के EXIT POLL सामने आ चुके हैं। तमाम राज्यों के जो EXIT POLL, अ, Godi Media के चैनल लगातार दिखा रहे हैं, उन तमाम EXIT POLL की Akhilesh Yadav ने दोस्तों पोल खोलकर रख दी है। जी हाँ, Akhilesh Yadav ने Godi Media के जो EXIT POLL NDA को लेकर के, भारतीय जनता पार्टी को लेकर के बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं, उसको लेकर Akhilesh Yadav ने एक दिन पहले ही, अ, बहुत बड़ी, अ, एक खुलासा कर दिया था, बहुत बड़ी बातें कही थी। उन्होंने बाकायदा एक पूरा लेटर जारी किया था। Akhilesh Yadav ने, अ, Godi Media की जो पोल खोली है उसके लिए उन्होंने पूरा एक लेटर, दोस्तों ये जो लेटर आप देख रहे हैं ये लेटर जारी किया है और जनता को, अपने समर्थकों को पहले ही आगाह कर दिया था कि Godi Media कोई ना कोई खेल इस EXIT POLL में करने वाला है। अंतिम चरण के मतदान से पहले समाजवादी पार्टी के जो अध्यक्ष हैं Akhilesh Yadav, इन्होंने अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं, प्रत्याशियों और, अ, पदाधिकारियों को एक खास मैसेज, ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये मैसेज जारी किया था। दोस्तों Akhilesh Yadav ने भारतीय जनता पार्टी के झूठ और उनके EXIT POLL के खिलाफ सतर्क रहने की जो है सलाह इन तमाम लोगों को दी थी। अ, सपा प्रमुख ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जो पूरा लेटर लिखा है उसमें क्या कुछ बातें लिखी हैं, क्या जरूरी बातें मेंशन की हैं, वो सब हम आपको बता देते हैं। देखिए, Akhilesh Yadav ने इस लेटर में लिखा है कि प्रिय कार्यकर्ताओं, पदाधिकारियों और, अ, प्रत्याशियों, मैं आप सबसे एक बेहद जरूरी अपील करता हूं। आप सब कल वोटिंग के दौरान भी और वोटिंग के बाद के दिनों में भी मतगणना खत्म होने और जीत का सर्टिफिकेट मिलने तक पूरी तरीके से, अ, सजग, सतर्क, सचेत और सावधान रहिएगा और किसी भी प्रकार के भाजपाई बहकावे में ना आइएगा। ये Akhilesh Yadav ने पहले ही कह दिया, एक दिन पहले जो सातवां चरण आज हुआ है उसके एक दिन पहले ही Akhilesh Yadav ने ये बातें इस लेटर में लिखी हैं। अब आगे देखिए, दरअसल ये अपील हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि भाजपा वालों ने ये योजना बनाई है कि कल शाम को चुनाव खत्म होते ही वो अपनी मीडिया मंडली से विभिन्न चैनलों पर ये कहलवाना शुरू कर देंगे कि भाजपा को लगभग 300 सीटों के आसपास बढ़त मिल रही है। तो ये तमाम जो बातें हैं, Akhilesh Yadav कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी पहले से ही ये प्लान कर चुकी है और Godi Media को ये इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कि पहले से ही आप जो है EXIT POLL में दिखाना शुरू कर दीजिए कि भारतीय जनता पार्टी 300 से ज्यादा सीटें जीत रही है और ये झूठ फैलाने की कोशिश की जाएगी। ऐसे में आपके मन में ये सवाल उठेगा कि भाजपा को इन 2-3 दिन का झूठ बोलने से क्या मिलेगा, जबकि इंडिया गठबंधन की सरकार बनने जा रही है। इसके जवाब में हम आपको बता दें कि ऐसा झूठ फैलाकर भाजपा वाले आप सबका मनोबल गिराना चाहते हैं, जिससे आपका उत्साह कम हो जाए और आप लोग मतगणना के दिन, अ, सावधान और सतर्क ना रहें, जिसका फायदा उठाते हुए भारतीय जनता पार्टी कुछ भ्रष्ट अधिकारियों की मिलीभगत से मतगणना में धांधली कर सकेगी। तो ये बहुत बड़ा आरोप दोस्तों आप देख सकते हैं भारतीय जनता पार्टी पर, ये Akhilesh Yadav लगा रहे हैं कि Akhilesh Yadav खुलकर ये बात कह रहे हैं कि तो ये आंकड़ा इसलिए दिया जा रहा है ताकि भारतीय जनता पार्टी किसी तरीके का कोई खेल ना कर सके वोटिंग वाले दिन। यहाँ पर अधिकारियों के साथ, भ्रष्ट अधिकारियों के साथ मिलकर भारतीय जनता पार्टी वोटिंग के दिन कोई खेल ना कर सके, इसीलिए Akhilesh Yadav ये चेतावनी पहले ही दे रहे हैं कि आपका मनोबल ना टूटे और ये जो पूरा रायता फैलाया जा रहा है, ये जो पूरा आपको EXIT POLL का एक भ्रम दिखाया जा रहा है, वो सिर्फ इसलिए दिखाया जा रहा है ताकि आपका मनोबल टूट जाए, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए, ये Akhilesh Yadav का कहना है। अब आगे देखिए अखिलेश ने क्या दिखाया, लिखा हुआ है। उन्होंने लिखा है, ध्यान रहे जो भाजपा चंडीगढ़ के मेयर के चुनाव में कोर्ट द्वारा लगाए गए कैमरे के सामने धांधली करने का बेशर्म दुस्साहस कर सकते हैं, वो चुनाव जीतने के लिए कोई भी घपला घोटाला करने के लिए उतारू हो सकते हैं, इसीलिए ये सजगता जरूरी है। तो Akhilesh Yadav ने यहाँ पर चंडीगढ़ के चुनाव का भी जिक्र किया है, किस तरीके से चंडीगढ़ के चुनाव में पूरा खेल हुआ था, पूरी धांधली हुई थी, उसका भी Akhilesh Yadav यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं कि जिस तरीके से वहां पर खेल हुआ था वैसा कुछ एक बार फिर से लोकसभा चुनाव में भी हो सकता है, इसलिए इसका ध्यान आप सभी को रखना पड़ेगा। ये बात Akhilesh Yadav ने कही है। इसके आगे उन्होंने ये भी कहा है कि इसीलिए आप लोगों से ये विशेष अपील है कि आप लोग किसी भी भाजपाई EXIT POLL के बहकावे में नहीं आए और पूरी तरीके से चौक चौकन्ना रहें, अपना आत्मविश्वास बनाए रखते हुए डटे रहें और जीत के अपने मूल मंत्र मतदान भी सावधान भी को याद रखें। जीत का प्रमाण पत्र लेकर ही संविधान, लोकतंत्र और देश की जनता की जीत का उत्सव मनाएंगे, यानी कि पूरी तरीके से सतर्क रहिए और मतदान भी करिए, मतदान भी होगा और साथ में आपको सावधानी रखने की भी बहुत जरूरत है। तो ये तमाम बातें Akhilesh Yadav ने कही हैं और एक तरीके से अगर देखा जाए तो Godi Media का ये जो आंकड़ा आ रहा है जिसमें एनडीए को 300 प्लस सीटें दिखाई जा रही हैं लगातार, उस पर भी Akhilesh Yadav ने पूरी तरीके से पर्दा डाल दिया है, कह दिया है कि ये सब कुछ एकदम फ्लॉप सीन है, ये पूरा प्लानिंग के तहत EXIT POLL किया जा रहा है, तो इसीलिए सतर्क रहने की जरूरत है, सावधान रहने की जरूरत है। आपको क्या लगता है, आप Akhilesh Yadav के इस लेटर के बारे में क्या सोचते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप Ulta Chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।